Option B News की पूरी टीम की ओसे मैं कुनाल की सोवर आपके तरफ मुखातिब हो रहा हूँ आखिर हमने जब ये News Portal स्टार्ट किया था तो हमें हमारे अंदर एक विजन था एक ट्रांस्फॉर्मेशन करने की चाहत थी जिसको लेकर हमारी टीम इकठी हुई और हमने काम करना सुरू किया पहली बार हमारे टीम की तरफ से कोई भी सदस से आख के तरफ मुखातिब हो रहा है ये दौर क्यों आया इसके पीछे मैं आपसे बात करना चाहूँगा कंटेंट को लेकर हम लोगों ने बहुत ज़ादा बहुत सटी कंटेंट देने की कोशिस की हाइपर लोकल में बिहार को कभर करने की कोशिस की ट्रेंट्स को पकड़ने की कोशिस की और कही ना कही कोशिस की कि हम content को लेकर जो viewer है उनके लिए जादा सोचे हम content उस end user के लिए develop करें जो हमारे content को consume करता है लेकिन आपको जानकर हस्चर होगा कि जब हम content का consumption pattern देखते हैं तो हमने वैसी stories को जिसको बहुत मन लगा कर किया और जो आपकी जीवन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन ला सकती थी वैसी stories को आज के जन्मानस में कम पढ़ा जा रहा है और ऐसी stories मैं आपसे share करना चाहूंगा यह हमारी team के द्वारा develop किया गया है कि 19 साल के उम्र में एक ही रात में रौते थे 20 मर्द इस तरह की stories बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है हमारे हाँ अभी हमने एक बहुत ही सांदार positive story की है जिसका headline है सर्वेश ससी 27 साल का एक योगी entrepreneur जो लोगों की खुसियां बाट कर करोण रुपे कमाता है इस तरह की story कंजियूम नहीं की जाए मित्रो हम चुनाओ को कभर करने के लिए आगे के दिसा में चाले है आपको पता है news की इस तुनिया में बामपंथी विचारधारा से भरे लोग हैं दक्षिरपंथी विचारधारा से भरे लोग हैं लोग ऐसा दावा करते हैं कि पहले वो देश के बारे में सोचते हैं पार्टी के बारे में सोचते हैं और फिर अपने बारे में सोचते हैं लेकिन हम जब इस election को कभर करनी के लिए जा रहे हैं तो हम दूसरी बातों को सोच रहे हैं हम सोच रहे हैं कि 2019 के चुनाओ 2019 का भारत नहीं 2020 का भारत बनाएगे 2025 के भारत कैसा होगा उसके सामने क्या चुनोतिया हैं ये तो सकते हैं कि जादा तर हमारे इंजिनियरिंग कॉलेज अपरासंगिक होगे हैं बड़े से बड़े इंजिनिरिंग कॉलेज खस्ता हाल में हैं मेडिकल कॉलेजों की स्थिती बुरी है सिक्षा मित्रों के सहारे एजुकेशन सिस्टम को चलाया जा रहा है फिर ऐसी अवस्था में कैसे भाविश से क्वे भारत का निर्माण होगा हम उस अवस्था से आए इस देश ने ना इंडस्ट्रियल रेविलूशन देखा और ना ही मैनुफेक्ट्रिंग हब के तरफ कदम बढ़ा है हमारे घरों में उतार के टेलीफोन के कनेक्शन लाख लोगों के घरों में रहे आज करोडों लोग स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं यानि जो हमारे डेवलोप्मेंट का इंडेक्स है या जो हमारा पिकास है वो एक ग मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट हम डेवलोप नहीं कर पाए अब मैं आपको 2025 के भारत की चुनोतियों के बारे में बताना चाहता हूँ आप जड़ा सोचिए हमारे इंजिनिंग कॉलेजिज में किस कैटेगरी की आर्टिफीसियल इंटिलिजेंस और मसील लर्निंग की पढ़ाई हूँ रही है वैस्ट्रिक चुनोतियां इतने उच अस्तर की हैं कि क्या हम उसको कमप्टीट कर पाएंगे क्या हम इवेस्से और चाइना की तरह सोच सकते हैं भारत में अभी विराजजितिक पाटियां पूराने सिस्टम से बाहर नहीं आ रही है वो लोगों की जन भावनाओं को बाहर करके बोट का बजार खड़ा करना चाहती है लेकिन एक इवाज जो 2019 के चुनाओं में बोट देने जा रहा है वो इन चुनोतियों को कितना समझता है और इन चुनोतियों को कैसे लेता है हम अपने content के थुरू कोशीज करेंगे कि हम अपनी जन मानस के अंदर उस चुनोतियों के बारे में लोगों को बटा सकें हम अपने portal पर content का behavioral shift भी कर रहे है हम hard news से shift होकर लोगों को प्रणा देने वाली है स्टोरीज और सिर्फ क्राइम और पॉलिटिकल अपडेट का पूर्टल बनकर नहीं रहना चाहते हैं इसके अलावा जो सबसे गंभीर चुनोती है ये ये है कि भारत के अंदर आप जरा सूचो लाख लोगों के पास भारत की टोटल संपत्ती का 90% है उस 90% में लाख में हजार ऐसे लोग हैं जो 80% संपत्ती पर अपना दावा रखते हैं और उस 1000 में सैकड़ों में लोग हैं और उस सैकड़ों में 50 में लोग हैं और 50 के बाद उस सिर्फ 10 लोग बसते हैं जिनके भारत के 14 सर पूजी पर दावा हैं ऐसे हालत हैं कहने के लिए 700 करोड की अबादी का देश वैसे लोग जो इतनी भारी भरकम रिसोर्स पर अकेले आध रखे हुए हैं वो क्या किसी ग्रामीड छेतर में रहने वाले ग्रामीड किसान की चुनोती को समझ रहे हैं क्या उनको ये समझ में आ रहा है कि वो किसान जो अब तक ट्रैक्टर से खेती करता है उसकी आनी वाली पीड़ी मसीन लर्निंग और आर्टिफिसियल एंटिलिजन्स के चुनोती से कैसे निप्टेगी ओला जो आज लोगों के लिए जौब क्रियेट कर रही है दस साल बात जब हमारे पास ड्राइवरलेस कार होगा तो उस चुनोती को हम कैसे निप्टेगी क्या हम वोट डालते वकत ये चीजे समझते हैं कि हमारी आज से कल का निर्मार होता है और आज की इवापिढी जो तमाम तरह के दवाओं में जी रही है वो एस्ट्रेस में जी रही है एक देखती चार अगनी का काम कर रहा है हिमन रिसोर्स हमारा सबसे ज़्यादा दवाओं में है हमारे पास ट्रेवल करके ओफिस तक पहुँचने के सिस्टम अभी भी पू जाते हैं लोन के उपर जो हमारा देशज मॉडल था उस मॉडल को हटा कर जो वैस्ट्रीक रूप से लोन लेकर ग्रोथ करने की ब्रिधी करने की जो चाहत लोगों के अंदर आई आज NCR के अंदर सैक्डो फ्लैट बन कर खड़े हैं या तो बिल्डर्स भाग गए या उस फ परसेंट फिल रेट हैं एक एक करोड रूपे के फ्लैट बेचे जा रहे हैं 2000 स्कॉर फिट और ठाई हजार स्कॉर फिट के और वो करोड रूपे के अगेंस में लाखों रूपे की EMIस दी जा रही है और ग्रामीड छेतर में इस सित इतनी खराब है कि वो गाउं के इलाके स इसे लोग पलायन करके सहर के तरह भाग रहे हमारा जीडिपी जो है चंद मेट्रोस के आजू बाजू में घूम रहा है ऐसी हालत में हम किस तरह की सरकार की संग्रचना करें किस पक्ष के साथ जाएं कौन सा पक्ष हमें 2025 के भारत को बनाने में चादा कारगर सिद्ध हो सकता ह यह सोचने की जरूवत है और समझने की जरूवत है और इसके इतर यह भी समझने की जरूवत है कि क्या हमें नई राजनितिक पार्टी चाहिए जो इन सारे पुराने बैचारिक अस्तर पर लड़ रहे राजनितिक दलों से मुक्ति दिला सके यह एक बहुत बड़ी चुनोत क्योंकि अभी हाल में ही नई राजनितिक दल के रूप में उब्री आम आदमी पाटी ने लोगों के बीच में अपनी विश्वसनियता को तीजी से खोया है, इस खोय ही विश्वसनियता के बीच में फिर एक नए राजनितिक दल का आना और उस राजनितिक दल का लोगों को समर्थन करना जो नई वैस्विक चुनोतियों को समझ सके और उसके खिलाब लड़ सके कितना चुनोति पूर्ण कारे है आप समझे यह सब संभो है गांधी ने अपने अंदर वो हिम्मद जुटाई थी पूरे भारत को देखा था और आंदोलन किया था और आंदोलन को वापस भी लिया था लेकिन वो अंदर से उस चीज के लिए द्रण परतग्य थे तो क्या हमारे देश में देश की बारे में देशस सूज रखने वाला कोई ऐसा नित्रितु मिलना अनवर्णसों में संभो है इन सब पर हम चर्चा करेंगे और हमारे टीम के सदस से एकीट करकर आप तक मुखातिप भी होगे लेकिन इन सब के बीच हमारी चुनोती ये है कि हमारे कंटेंट के कंजम्शन का पैटर्ण हम एवियरेल सिफ्ट करना चाहते हैं हम नहीं चाहते कि आप क्राइम और पोल्टिक्स के अपडेट को पढ़ें हम आपके जीवन में कुछ तरो ताजा कर देने वाले कंटेंट को आप तक मुहिया कराना चाहते हैं जिससे आपको प्रेणा मिले इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में क्या पढ़ना चाहते हैं हमारी वेबसाइट पर जाईए हमारे वेबसाइट को ब्राउज कीजिए उसके कंटेंट को देखिए और आप किस तरह का कंटेंट कंजूम करना चाहते हैं इसके आप हमें सुझाओ दे सकते हैं वहाँ पर हमारे contact us में mail id दी विए उस mail id पर अपने सुझाओ हमें भेजिए हम अपने तरप से हर ऐसी कोशिस करेंगे कि हम उस content को unbiased रूप में लोगों तक ले जा सके इन सब काम के लिए धन्यवाद और आप लोग का सिरबात मिले और हम अपने योजना को आके ले जा सकें इसके लिए हम आप लोग का शमर्थन या आप लोगों के इतनी इक्षा जाहिर करते हैं कि आप इन सारी चीजों को हम लोगों तक पहुँचाएं कि आपकी क्या इक्षा है उसको हम एकुमेंडेट करने की कोशिस करेंगे धन्यवाद